तो सर जब मैंने अपने वेद पुराण और ये सारी चीज़, जब BharatiyaGyanParampara की कुछ चीज़ें श्लोक पढ़े तो हमने कहा यार ये तो हमारे यहाँ पहले से चल रहा है, फिर हम तो दूसरे साइंटिस्ट के, अब उस साइंटिस्ट ने हमारे देश की किताब पढ़ी, उसने उसको अच्छा इंटरप्रिटेट किया, उससे एक, एक सरल बुक निकाली, हम वो पढ़ सकते हैं। मगर वही चीज़ जब हमारे देश में होगी तो हमें लगेगा अरे ये तो ऐसा ही है। तो सोच आप देख रहे हो, हम इतना ज़्यादा उधर की तरफ अट्रैक्ट हैं कि हमको अपनी चीज़ें ख़राब लगने लगी हैं।
सही।
हिंदू में क्या किया गया कि हमारे भगवानों को माइथोलॉजिकल टर्म दे दिया गया, मिथ, मिथ मतलब धारणा, जबकि ये सब सत्य घटनाएं हैं, उसको धारणा दे दिया गया। तो जब लाख साल पहले किसी चीज़ को आपने कुछ साल पहले, सौ साल पहले धारणा बना दिया जो कि वो सत्य घटना थी, तो आने वाली पीढ़ी में जो अब आपने उसको धारणा बना दी तो वो धारणा का एक्स फैक्टर बढ़ता गया, one X, two X, three X, four X, five X.
जी। तो गैप आने लगे। हम्म।
आज अरे यार भगवान थोड़ी ना होते हैं। तो ये है वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत जैसा खुशहाल देश बहुत नीचे है।
हम्म। बहुत नीचे है, बहुत नीचे है।
इतना स्ट्रेस है हम सभी के ऊपर, कोई घर से बात नहीं करना चाहता, घर वाले उससे बात नहीं करना चाह रहे हैं, मतलब एक फाइट है, अपने आप से लड़ाई है। अब आप सोचिए फिर ऐसे में किसको ये समझ में आएगी।
हम्म। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का इस podcast में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं संजय गुप्ता और आज हमारे साथ हैं Arpit Srivastava सर। और मैं आपको बताना चाहता हूं, ये हम सभी के लिए बहुत ही खुशी की बात है कि सर की एक बहुत ही अच्छी बुक जो कि अब पब्लिश हो चुकी है और इस बुक के बारे में उन्होंने क्या, कैसे इस बुक को लिखा है और कौन-कौन सी जानकारियाँ इस बुक के अंदर है, कहाँ से इनकी प्रेरणा मिली इस बुक को लिखने की, संपूर्ण चर्चा करने वाले हैं। इस वीडियो में आप लगातार हमारे साथ बने रहिए। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस podcast में।
नमस्कार नमस्कार
सर, ये बुक जिसका टाइटल आपने रखा है IndianKnowledgeSystem, तो ये बुक लिखने की प्रेरणा कहाँ से मिली?
जी। सर देखिए, IndianKnowledgeSystem हम इंग्लिश में बोल रहे हैं ना, हमारा देश भारत है और अगर हम बात करें अपने देश के बारे में तो हिंदी हमारे जैसे बोलते हैं कि एक बहुत ही राष्ट्रभाषा तो है ही हमारी।
हम्म। बिल्कुल।
तो अगर हम इसको इस तरीके से देखें हिंदी भाषा में तो यह है भारतीय ज्ञान सिद्धांत या भारतीय ज्ञान परंपरा के नाम से भी हम इसको जान सकते हैं।
ओके। जी।
तो देखिए इस ये एक ऐसी चीज़ है कि इसमें हमको प्रेरणा के लिए बहुत कुछ है। हमारा देश ही प्रेरणा स्रोत है, पूरा का पूरा देश। अगर आप इस देश की मिट्टी को देखें, यहाँ की नदियों को देखें, यहाँ के पहाड़ों को देखें, जो हमारा जैविक स्थल है जहाँ हम रहते हैं, वो जगह इतनी खूबसूरत ऊपर वाले ने बनाई है कि आपको प्रेरणा के लिए क्या चाहिए और इससे बढ़िया जगह और क्या मिलेगी।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
और जिस तरीके से हमारे देश में तरह तरह के विज्ञानों पर जो शोध हुए हैं, आज से नहीं कई लाखों साल से जो चल रहे हैं, जिनकी वजह से आज मानव सभ्यता यहाँ तक पहुँची है कि हम आज के दौर में और आने वाली पीढ़ी को भी बहुत कुछ सिखा सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
शायद ये सारी चीज़ें मेरे मन में चलती थी जिसने मुझे प्रेरित किया कि इस किताब को लिखा जाए।
सर, क्या आपने इस किताब के पहले भी और किताबें लिखी हैं क्या?
देखिए, भारतीय ज्ञान परंपरा पे किताब लिखना मेरा एक शुरू से एक था, ड्रीम था, एक सपना था, बट मुझे मौका नहीं मिल पा रहा था, ना मैं उसको सही दृष्टिकोण मुझे नहीं मिल रही थी, विजन नहीं मिल रहा था।
हम्म। जी। ओके।
तो कुछ साल पहले यूजीसी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने इस पे कई सारे प्रोग्राम लॉन्च किए आईकेएस नाम से, और उन डॉक्यूमेंट्स को जब हमने स्टडी किया कि यूजीसी हमारे देश में जो पूरे विश्वविद्यालय और हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स को रन करता है, पूरा मॉनिटर करता है, तो उन्हों उनका क्या ऑब्जेक्टिव है, वो क्यों हमें ये पढ़ाना चाहते हैं, स्टूडेंट्स को क्यों पढ़ाना चाहते हैं, क्यों टीचर्स को मोटिवेट कर रहे हैं कि आप इसको जो है आगे कंसिडर करिए।
जी। हम्म हम्म।
तो इन सारी चीज़ों को जब हमने इवेलुएट किया, जब इसके फॉलो थ्रू स्टडी की, तो ये निकल के आया कि, कि हाँ, इसमें ये गहरा समंदर है सर।
हम्म।
भारतीय ज्ञान संपदा को समझना, इनके सिद्धांतों को समझना एक बहुत ही कठिन लड़ाई है। हमारे ख्याल से हमारे देश में नालंदा यूनिवर्सिटी जैसे विश्वविद्यालयों ने बहुत कुछ कंट्रीब्यूशन दिए हैं, जिसकी वजह से आज हम जीवित हैं। सीधे बोला जाए तो हम जीवित हैं, हमारी सभ्यता जीवित है और भारतीय सभ्यता सबसे पुरानी सभ्यता मानी जाती है। तो मैं ये समझता हूँ कि यूजीसी की ये पहल एक मुझे प्रेरणादायक स्रोत की तरह काम आई और आज किताब हम लोग के सामने है।
बिल्कुल, तो सर इस इस किताब के बारे में अगर आपने इतना सारी चीज़ें पहले ही बता दी हैं, तो इस किताब के अंदर क्या है, कौन-कौन से वो टॉपिक्स हैं, कौन-कौन सा वो विषय है जिसके जिसको आपने कवर किया है?
हाँ, देखिए, इस बुक में टोटल दस चैप्टर हैं और इन दस चैप्टरों में मैंने कोशिश की है कि भारत के हर एक कोने को टच किया जाए।
जी।
हालांकि ऐसा हो नहीं पाया है और आगे भी इसके संस्करण आएंगे।
<laughs> हाँ। जी।
तो हम अगर पहले अध्याय से शुरू करें तो इसमें हमने जो है भारतीय जो आयुर्वेद सिस्टम है उसको इंट्रोड्यूस किया है।
हम्म।
इसके अलावा हमने हमारे देश की जो नदियां हैं वो भी आयुर्वेदिक हैं।
नदियां हैं।
हमारे देश की नदियां आयुर्वेदिक हैं, वो कैसे हैं और किन श्लोक में, पुराणों में, वेदों में इसका जो है जिक्र हुआ है, वो सारी चीज़ें हमने इसमें इनपुट दिया है।
बिल्कुल। हम्म। जिक्र हुआ है।
इसके अलावा skill development, environmental science, food science, biological sciences, physics, astronomy, astrology, ये सारी चीज़ें हमने इसमें ऐड ऑन की हैं।
हम्म हम्म।
आने वाले समय में मुझे ये लगता है कि ये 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 अभी बहुत ही छोटा सा एक प्रारूप है पूरे भारतीय सिद्धांत का, और उसको पढ़ने में सदियां भी लग सकती हैं।
जी।
तो हमने कोशिश की है कि अपने विद्यार्थियों के लिए, अपने छात्रों के लिए कोई ऐसी सरल किताब बनाई जाए जिससे उनको चीज़ें भी समझ में आए और ट्रांसलेशन जो सबसे ज़रूरी, क्योंकि आप देखिए संस्कृत में सारे श्लोक हैं, हमारे वेद पुराण जो देववाणी है, जो संस्कृत भाषा है हमारी सबसे पुरानी, उसको डिकोड करना आज के कंप्यूटराइज्ड सिस्टम को भी थोड़ा टाइम लगता है, वो भी आसान नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
But in in that case हमने इस बुक में तीनों भाषाओं का यूज़ यूज़ किया है। ये किताब हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत एक ही किताब में तीनों भाषाएं आपको मिलेंगी, जिसमें श्लोक हैं, उनके शब्दार्थ हैं और उसकी जो है इंग्लिश वर्जन भी है, ताकि स्टूडेंट्स को तीनों वर्जन में चीज़ें समझ में आए और भगवत गीता से भी बहुत सारे कोटेशंस इसमें लिए गए हैं।
हम्म। जी।
एक चैप्टर स्पेशली मैंने उसमें इनपुट किया, क्योंकि हमें नहीं लगता कि सर भगवत गीता के बिना, श्रीमद् भागवत के बिना आप, आपको एक सही दृष्टिकोण जीवन का मिल सकता है।
कि बिना बिल्कुल। अ, सर हम अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे कि इस बुक को अगर वो पढ़ना चाहते हैं तो ये कहाँ कहाँ पे अवेलेबल है और किस टाइटल से वो सर्च करें?
जी। आ, सर आप IndianKnowledgeSystem published by Arpit Srivastava as an author, आप फ्लिपकार्ट, अमेजॉन और बुक रिवर्स पब्लिकेशन, ये लखनऊ की पब्लिकेशन हाउस है जिसके वेबसाइट के थ्रू और इन डिस्ट्रीब्यूटर्स के थ्रू आप आ, इस बुक को बाई कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, देखिए ये बुक है और इस बुक में ऑलरेडी पीछे भी दिया हुआ है गूगल प्ले, फ्लिपकार्ट, अमेजन और अमेजन किंडल से ये घर से भी मंग, मंगवा सकते हैं, ऑर्डर कर सकते हैं।
हाँ, आप ऑर्डर कर सकते हैं, कोई भी स्टूडेंट इसको खरीद सकता है।
हम्म।
ज़्यादातर जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स हैं वो पब्लिशर से एक बल्क में बुक ऑर्डर करवाते हैं ताकि स्टूडेंट्स को लाइब्रेरी में उनका जो है एक्सेस मिल सके, बच्चों को ख़रीदना ना पड़े।
जी। ओके।
तो हमारा प्रयास ये था कि देखिए, मैं खुद kashi से बिलोंग करता हूँ, तो आ, एक ये आध्यात्मिकता जो इस बुक में है, जो IndianKnowledgeSystem में है, जो हमारे भारतीय ज्ञान में है, वो कुछ इस तरीके से है कि हमको एक सपोर्ट की ज़रूरत थी।
हम्म हम्म।
तो फैमिली का सपोर्ट मिलता है, कुछ टीचर्स का सपोर्ट मिलता है, आपको बहुत सारे लिटरेचर्स प्रोवाइड किए जाते हैं। तो देखिए, जिस शहर से मैं बिलोंग करता हूँ वो अपने आप में एक आध्यात्म का स्वरूप है kashi.
बिल्कुल।
तो मेरे इर्द गिर्द इतनी ज़्यादा ऐतिहासिक चीज़ें हैं, मेरे इर्द गिर्द इतनी ज़्यादा प्राकृतिक चीज़ें ऊपर वाले की कृपा से हैं कि जो मुझे हमेशा से प्रेरित करती रहीं कि कुछ तो ऐसा हमारे देश में है जिसको उजागर करने की ज़रूरत है। देखिए, आज का जो समय है वो बहुत तेज़ी से बदल रहा है, हर घंटे हर सेकंड हम चीज़ों को छोड़ रहे हैं और ले रहे हैं, राइट।
हम्म हम्म।
और ऐसे दौर में जब यूथ सबसे ज़्यादा भारत की जो युवा पीढ़ी है वो आगे है, तो उसको ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि हमारे देश की जो परंपराएं हैं, जो विज्ञान है, जो सिद्धांत है, जो आध्यात्मिकता है, वो कहाँ तक जा चुकी थी और क्या हम उससे आगे चल रहे हैं या उससे पीछे चल रहे हैं। देखिए, अगर हम भारतीय ज्ञान परंपरा की बात करें, एक छोटा सा बहुत बड़ा एग्जाम्पल नहीं, छोटा सा एग्जाम्पल लें, हम माता पिता के पैर छूते हैं, है ना।
जी। हम्म।
कोई कोई अच्छा कार्य होता है या कहीं एग्जाम देने जाते हैं, हम पैर छूते हैं, उनका आशीर्वाद लेते हैं। ये परंपरा आज से है क्या? ये करोड़ों साल से चल रही है क्या? ये परंपरा भारत की ख़त्म हुई?
बिल्कुल। नहीं।
इस परंपरा को देखते हुए कई और देशों ने भी अपने यहाँ इस तरह की ग्रीटिंग शुरू की। तो इस तरह का रेस्पेक्ट देना अपने पेरेंट्स में, ये भारतीय सभ्यता का सबसे सुदृढ़ एग्जाम्पल आप मान सकते हैं, सबसे स्ट्रेंथफुल एग्जाम्पल है ये।
और इस बुक में आपने क्या, जैसे कि आपने बताया कि आप बनारस से रहने वाले हैं, तो वहाँ के भी किसी चीज़ का आपने जिक्र इसमें हुआ है?
देखिए अगर मैं बात करूँ तो kashi में इतना तो नहीं, बट मैंने गंगा नदी को बहुत ज़्यादा इसमें एक चैप्टर ही पूरा इंडियन रिवर्स के बारे में है, जिसमें गंगा नदी के बारे में मैंने लिखा है कि कैसे वो जीवनदायिनी अगर गंगा है तो कुछ तो उसमें ऐसा होगा कि उस समय इसमें उल्लेख हुआ है उन जिन चीज़ों का।
जी। जी।
प्लस इसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर डाला है लाइफ साइंस के स्टूडेंट्स के लिए, जिसका नाम है vedic माइक्रोबायोलॉजी। तो vedic माइक्रोबायोलॉजी में क्या है कि कुछ ऐसे सूक्ष्म जीव हैं जो हमारे शरीर में पाए जाते हैं।
ओके। हम्म।
वेदों में कुछ सूक्ष्म जीवों का उल्लेख है। मैंने उनके लिटरेचर को पढ़ा और सबसे कठिन बात संजय जी ये है कि आप मान के चलिए जब मैंने ये बुक लिखना शुरू किया, कोई भी ऑनलाइन डेटाबेस ऐसा नहीं मिला जिस पे एग्जैक्ट सही चीज़ प्रमाण के साथ दी हूँ। आई we know that कि वेद पढ़ना है, पुराण पढ़ने हैं, आपके चारों वेद हैं, तो इनको पढ़ने के लिए आपको अलग से बुक खरीदनी पड़ेंगी, है ना, आपको लाइब्रेरी जाना पड़ेगा।
जी। अध्ययन करना पड़ेगा, रिसर्च करना पड़ेगा।
जो जो युवा पीढ़ी जो ये सोच के बैठती है कि ऑनलाइन एक्सेस होगा, हम गूगल पे टाइप करेंगे और बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, वो भी तो किसी ने लिखी होंगी, राइट।
जी।
तो उन चीज़ों से परे हटकर आप के मैंने जब ये बुक लिखी, आप विश्वास नहीं करेंगे, मेरे मेरे सिस्टम के आसपास कम से कम दस बारह किताब रहती थी, तब ये इतनी सी किताब बन पाई।
हम्म हम्म।
अब सोचिए वो उन किताबों का निचोड़ निकालने में कितना समय लगा होगा।
हम्म। बहुत।
इस 136 पेज की इस किताब को लिखने में मुझे सवा दो साल लगा,
बिल्कुल, मैं पूछने ही वाला था कि इस किताब को लिखने में आपको टोटल टाइम कितना लगा?
सवा दो साल लगा लगभग प्रिंट व्रिंट करके।
हम्म। हम्म हम्म।
तो आप ये मान के चलिए कि इतना आसान नहीं है भारत को समझना। हम तो हम जिस शहर में रहते हैं हम उसको भी नहीं जानते। अब आजकल की युवा पीढ़ी से पूछिए कि वो अपने शहर को कितना जानते हैं, कौन सी ऐसी ऐतिहासिक चीज़ें हैं जो उनके शहर को जागृत बनाती हैं। तो kashi सब घूमने आते हैं, है ना।
हम्म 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 हम्म।
बनारस हमारे यहाँ मैंने देखा है कि बहुत सारे यूट्यूबर्स घूमने आते हैं और कुछ कुछ ब्लॉगर्स आते हैं और कुछ एक दो जगह उन्होंने देख ली, उसकी उन्होंने वीडियो शूट कर ली और लोगों को प्रसारित कर दिया।
ब्लॉगर। हाँ। हम्म।
बट उतना बनारस हमारा नहीं था, है ना।
नहीं।
वो एक संपूर्ण जगह है, वो एक संपूर्ण धाम है, उसको समझना अपने आप में एक अलग दृष्टिकोण उसके लिए चाहिए समझने के लिए उसको, राइट।
जी। जी, आपने बहुत बड़ी बात कही।
<laughs> तो इसी तरीके से हमारे पूरे भारत को समझने के लिए ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमारे यहाँ kashi है, हमारे यहाँ रामेश्वरम है, द्वारिका है, जगन्नाथ है, हमारे यहाँ जो मध्य प्रदेश हमारा ये बीच में दक्खन का जो इलाका है, ये कैसे इस तरीके से इसमें भारत की कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसी जड़ी बूटियाँ यहाँ पाई जाती हैं जो कई प्रकार के बीमारियों को ठीक कर, इवन कैंसर तक को ठीक करने में यूज़ किया जाता है।
हम्म हम्म।
आज के जो फॉरेन रिसर्चर्स है सर, आप विश्वास नहीं करोगे, भारत की मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ वाले प्लांट को अपने देश में ले जाकर ग्रो कर रहे हैं और उस पर अपना जो है कॉपीराइट ले रहे हैं।
जी। हम्म।
सोचिए।
है हमारे देश की चीज़ें।
बिल्कुल अ, क्योंकि एक टाइम ऐसा था जिस टाइम पे इतना ज़्यादा दवाइयाँ नहीं होती थी, जड़ी बूटियों के माध्यम से ही असाध्य रोगों को ठीक किया जाता था।
जी। हम्म।
और ये बात आपने बहुत अच्छी कही है कि हमारे इंडिया में अभी बहुत सारे ऐसे पेड़ पौधे हैं जिनके माध्यम से बड़ी बड़ी बीमारियों को दूर किया जा सकता है।
हम्म। जी जी।
लेकिन विदेश के लोग, विदेश के डॉक्टर यहाँ आके रिसर्च करके और उन चीज़ों को ले जाके वहाँ ग्रो कर रहे हैं और फिर यहीं सप्लाई कर रहे हैं।
हम्म। जी। यही सप्लाई हो रही है।
मार्केट इंडिया को ही बनाया जाएगा क्योंकि इंडिया में इतना ज़्यादा क्राउड है, कुछ भी चलाओ सब चलेगा।
देख सर क्या है, हाँ ये ये बात सत्य है। अभी आप देखिए ओलंपिक्स हुए, पेरिस ओलंपिक्स की अगर हम थोड़ी सी चर्चा करें, कौन सा ऐसा स्पोर्ट्स होता है ओलंपिक्स में जो भारत ने ना खेला हो?
जी। हम्म।
करोड़ों साल से भाला फेंक प्रतियोगिता, धनुष प्रतियोगिता, तलवारबाजी, क्या नहीं होता है हमारे यहाँ सर। कुश्ती तक होती, मल्ल युद्ध होता था हमारे यहाँ।
ओलंपिक में जितने स्पोर्ट्स में लिए गए हैं वो इंडिया से ही लिए गए।
स्पोर्ट्स है वो सब भारत के, इंडिया से आप मान के चलिए कि वो इंडियन स्पोर्ट्स है, मगर उस पर कब्जा आज किसका है? अंग्रेज़ों का है।
हम्म।
वेस्टर्न सिविलाइजेशन उसमें अपना पार्टिसिपेशन, कितने गोल्ड जीत रहे हैं हम लोग। एक गोल्ड के लिए इस बार जो है बहुत सारी अड़चने आई, काफ़ी सारे अनलक दिखाई दिए, फैक्टर्स थे। बट आप ये आप ये मानिए ना कि हमारी जो सभ्यता है वो कहाँ शिफ्ट हो रही है, है ना।
बिल्कुल, हाँ।
आज समय है उसको रिवैल्यूएट करने का।
हम्म।
हम क्यों फॉरेन कंट्रीज़ के ऊपर निर्भर करते हैं कि वहाँ पे हमारा पेपर पब्लिश होगा तभी हमें रिनाउंड साइंटिस्ट कहा जाएगा।
हम्म।
आप अपने देश के लिए अगर आप पेपर लिख रहे हो, बुक लिख रहे हो, तो आपको ये पता होना चाहिए कि वो आपके देश के लिए पहले काम आए, राइट।
जी बिल्कुल।
और फॉरेन तो उससे उसको एग्जाम्पल की तरह लेना चाहिए, मगर वो एग्जाम्पल ना लेके वो उस पर जो है अटैक करते हैं, वो अपनी अथॉरिटी समझते हैं।
हम्म।
लाखों साल से हमारे देश में ये चीज़ें चल रही हैं। आज लुइस पास्चर एक साइंटिस्ट थे सर, और उनको पास्चराइजेशन और फादर ऑफ फर्मेंटेशन कहा जाता है।
लुइस पास्चर। हम्म हम्म।
आप ये बताइए हमारे देश में फर्मेंटेशन की जो पद्धति है ये कब से चल रही है? भगवान श्री कृष्ण, अगर बहुत पीछे भी ना जाओ तो भगवान श्री कृष्ण के युग में, द्वापर युग की अगर हम बात करें तो दही और माखन वो खाते थे, जिक्र है, तो वो बिना फर्मेंटेशन के बनती है क्या?
जी। बिल्कुल। नहीं।
तो आप समझिए कि फूड साइंस कितनी पुरानी है अपने हमारे देश में, कितनी पीछे की है। स्किल डेवलपमेंट की हम बात करते हैं, कर्ण, अर्जुन, ये जो नाम है, है ना, और जितने भी योद्धा हैं हमारे, शिवाजी हो गए, तो ये ये जो वीर शिवाजी, ये जो पर्सनालिटी हमारे आई, क्या ये बिना स्किल के आ गई? क्या इनके पास स्किल नहीं था? इनके जैसा स्किल आज तक नहीं आया हमारे देश में।
नहीं है किसी के पास, सही है।
इनके अंदर लीडरशिप क्वालिटी, हमारे जवानों में क्या लीडरशिप क्वालिटी है, वो हमारे ब्लड में है।
हम्म।
तो इसका मतलब पारंपरिक तौर से हम देखें तो भारत बहुत ही सिविलाइज्ड सिटी रहा है शुरू से।
जी।
एक बड़े आकार में जिसको हम अखंड भारत बोलते हैं, वो शुरू से हमारे देश का एक अभिन्न अंग रहा है। बट समय बदलता गया, दूरियां बढ़ती गई, हमने अपने पारंपरिक भेष से दूरियां बढ़ा ली।
हम्म।
अरे अब तो हो गया, अब तो हमको फॉरेन, जब ब्रिटिशर्स आए तो उन्होंने जो एजुकेशन हम पे इम्पोज किया, हम वही आज तक चला रहे हैं।
जी।
और जब हम बात करते हैं ऐसे सब्जेक्ट्स की तो अच्छा ठीक है इसको भी पढ़ लेंगे, इस कैटेगरी से अब हमें बाहर निकलना होगा और अपनी आने वाली पीढ़ी को ये बताना होगा कि हम क्या थे और हम कितना इवॉल्व हुए हैं।
हम्म। हम्म।
ये सारी चीज़ें हैं।
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात ये कही है कि आज का जो युवा है, यूथ है या फिर एजुकेशन है, वो कहीं ना कहीं इन सारी चीज़ों को जो भारत की इतिहास है, भारत की हिस्ट्री है, भारत में क्या-क्या नहीं हुआ है, कितने बड़े स्तर पर सारी चीज़ों को बताया नहीं जा पा रहा है, या फिर आजकल का जो यूथ है इंटरेस्ट नहीं ले रहा है, और यही एक वजह है कि वो अपने ज़्यादा अपने आप में परेशान रहता है, निराश रहता है। आप ये सोचिए सर कि किसी की नौकरी नहीं लगती है तो वो सुसाइड कर लेता है, है?
हम्म।
किसी का एक पेपर नहीं निकलता है तो वो अपनी ज़िंदगी को अधूरी समझने लगता है।
जी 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 जी।
मतलब इतना ज़्यादा अपने आप को, हाँ, अपने आप को मतलब सहन शक्ति हो ही नहीं रही, किसी भी प्रकार से नहीं आ रही है।
स्ट्रेस है।
और वहीं अपने मर्यादा पुरुषोत्तम राम, जिस अगले दिन उनका पूरा राज्याभिषेक होना था, बड़े-बड़े राजा और दूर-दूर से लोगों को बुलाया गया, उन महान व्यक्तियों को बुलाया गया, हस्तियों को बुलाया गया, और अगले ही दिन उन्हें वनवास की ओर जाना पड़ा। उन्होंने एक शब्द अपने पिता से कुछ नहीं कहा, वनवास धारण कर लिया।
आज तो लड़ाई हो जाएगी, आज तो परिवार में ही लड़ाई है,
आज, आज, आज एक वही तो मैं कह रहा हूं कि एक छोटी सी कोशिश में अगर वो असफल हो गए तो वो कहते मेरा जीवन खत्म हो गया, जीवन समाप्त करने की सोचने लगते हैं।
क्योंकि सोच का दायरा सर देखिए बहुत नैरो हो गया है।
और अगर यही लोग बुक का अध्ययन करें, हमारे प्राचीन इतिहास का अध्ययन करें, जो आपने लिखा है, इन चीज़ों के बारे में वो पढ़ें, गहराई से अध्ययन करें, तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि हर एक इंसान के अंदर सहन शक्ति नहीं होगी। हर एक इंसान उन चुनौतियों से लड़ने में सक्षम हो जाएगा।
सर। जी जी
ये जो बुक है, ये बुक बयां करती है कि कितनी भी परिस्थितियां क्यों ना बिगड़ जाएं और कितने भी विपरीत परिस्थितियों में इंसान टूट क्यों ना जाए, लेकिन अगर वो चाहे तो फिर से उठ सकता है।
सर देखिए क्या है, ये भौतिकवाद जो बढ़ गया है ना, देखिए माँ बाप ने आपको पाला पोसा बड़ा किया, आपको उस लेवल पे लाके खड़ा किया कि आप नौकरी कर सको, ठीक है।
और
हम आप जाते हैं नौकरी करने दूसरे शहरों में, एक समय आ जाता है कि जब माता पिता को हमारी ज़रूरत पड़ती है, मगर हम क्या है, हम तो पैसा कमा रहे हैं, हम अपने शहर से दूर है, है ना।
जी। हम्म।
तो जब उनको हमारी ज़रूरत है तो हमें आना पड़ रहा है, या फिर अरे छुट्टी नहीं मिल रही, ये है तो वो है, तो माता पिता के अंदर वो सहन शक्ति है कि हाँ ठीक है बेटा तुम कमा, कोई टेंशन नहीं है। मगर हमें भी वो चीज़ रियलाइज़ होनी चाहिए कि एक समय के बाद हमें उनकी ज़रूरत है।
बिल्कुल।
ये रियलाइजेशन ही भारतीय ज्ञान परंपरा है। माता पिता का जो है ख्याल रखना ज्ञान परंपरा है, अपने दोस्तों से अपनी दोस्ती निभाना ज्ञान परंपरा है, कभी किसी को चीट ना करना भारतीय ज्ञान परंपरा है। और क्या है हमारे पास, यही हमने सीखा है और यही हम करते आ रहे हैं। मगर समय बदलने के साथ साथ जो परिस्थितियाँ भारत जैसे देश में आई हैं और हमारा जो ध्यान भटका है मटेरियलिज्म की तरफ, वो सारी चीज़ें हमारे ज्ञान पद्धति से हमें दूर करके वेस्टर्न सिविलाइजेशन की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट किया।
हम्म।
और एक अगर छोटा सा एग्जाम्पल दूं तो भगवान श्री गणेश का हम सभी लोग ध्यान करते हैं और बुद्धि का उनको देवता कहा जाता है, विघ्नहर्ता भी कहा जाता है।
जी।
गणेश जी की कहानी क्या है? गणेश जी की कहानी ये कि पहले तो वो ऐसे थे नहीं, उनका शरीर का निर्माण श्री पार्वती माता ने किया और किस तरीके से किया, मल से किया अपने, है ना।
जी, जी।
फिर उनका बुद्धि विवेक उतना अच्छा था नहीं, भगवान शिव से उनका युद्ध हुआ और फिर उन्होंने उनके शीश को अलग किया, फिर वहाँ पे जो है एक गज का शीश लगाया गया।
हम्म, हम्म।
अब आप हमें बताइए, एक मानव का शीश हटाकर, ध्यान से समझिएगा, एक गज का शीश लगाया जा रहा है। गज क्या है? एनिमल है, एनिमल है।
एनिमल।
हम वो क्या थे? ह्यूमन थे पहले ना, तो ह्यूमन हेड हटा के आप एक एनिमल का हेड लगा रहे हो, that is called medicinal science of India.
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म।
अब आप सोचिए, आप कहोगे अरे वो तो जादू से कर दिया। नहीं, जादू क्या होता है?
<laughs> सही।
देयर इज नो जादू।
हम्म, हम्म।
भगवान शिव आयुर्वेद के देवता, ये हंड्रेड परसेंट लोग नहीं जानते हमारे देश में।
अच्छा।
वो हमारे गुरु हैं, पूरे जो मेडिसिन की पद्धति उनको सब पता है, उनसे ही बाकी गुरुओं को इसका ज्ञान मिला है।
हम्म। अच्छा, अच्छा। हम्म।
सुश्रुत संहिता में हमने ये चीज़ पढ़ी और बाकी वेदों में इसके बारे में चीज़ें लिखी हुई हैं। मगर सर हम उस लेवल पे सोची नहीं, आज हम उसी को एनिमल बायोटेक्नोलॉजी में पढ़ते हैं, काइमेरिक एनिमल्स कहते हैं। एनिमल बायोटेक्नोलॉजी एनिमल साइंस में पढ़ाया जाता है कि इस तरह से भी हम पहले भी ये काम करते थे कि जब पहले जब डायबिटिक पर्सन होते थे या कोई ह्यूमन में कोई प्रॉब्लम आती थी तो किसी एनिमल का, खास करके पिग का लीवर या उसके ऑर्गन को ह्यूमन में ट्रांसफ़र किया जाता था, जिसको बोला जाता था ग्राफ्टिंग।
हम्म, हम्म।
ठीक है, तो ये, ये एनिमल साइंस में, इम्यूनोलॉजी में पढ़ाया जाता है, लाइफ साइंस का बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है।
जी।
तो अब आप सोचिए उस समय ये चीज़ें थी ना, तो हम लोग उस चीज़ को उस साइंटिफिक वे में नहीं देखते।
बिल्कुल।
हम उसको हिंदू में क्या किया गया कि हमारे भगवानों को माइथोलॉजिकल टर्म दे दिया गया, मिथ, मिथ मतलब धारणा, जबकि ये सब सत्य घटनाएं हैं, उसको धारणा दे दिया गया।
हम्म, हम्म।
तो जब लाख साल पहले किसी चीज़ को आपने कुछ साल पहले, सौ साल पहले धारणा बना दिया जो कि वो सत्य घटना थी, तो आने वाली पीढ़ी में जो अब आपने उसको धारणा बना दी तो वो धारणा का एक्स फैक्टर बढ़ता गया, one X, two X, three X, four X, five X.
जी। तो गैप आने लगे। हम्म।
आज अरे यार भगवान थोड़ी ना होते हैं।
सही बात।
तो ये है वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत जैसा खुशहाल देश बहुत नीचे है।
हम्म। बहुत नीचे है, बहुत नीचे है।
इतना स्ट्रेस है हम सभी के ऊपर, कोई घर से बात नहीं करना चाहता, घर वाले उससे बात नहीं करना चाह रहे हैं, मतलब एक फाइट है, अपने आप से लड़ाई है। अब आप सोचिए फिर ऐसे में किसको ये समझ में आएगी?
हम्म।
इसके लिए शांत मन चाहिए, खुद का भी हो, और एक आदमी के करने से नहीं होगा, मेरे आपके करने से नहीं होगा, ये पूरे भारत देश को इसको जो है जब तक अडॉप्ट नहीं करें।
शांत।
और मैं मैं चाहता था ये अडॉप्ट हो, और यूजीसी को हम धन्यवाद देना चाहिए कि यूजीसी ने इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया, एटलीस्ट चलो स्कूल में नहीं, हायर एजुकेशन में जहाँ हमारा ब्रेन सबसे अच्छा एक्टिव होता है, वहाँ पे जब इन चीज़ों को हम समझेंगे, अपने भारतीय ज्ञान को हम समझेंगे, तो बहुत अच्छा हमारा देश और अच्छा डेवलप करेगा।
अ, सर और इस बुक के बारे में अ, आगे आने वाले संस्करण के बारे में आप कौन-कौन सी चीज़ें जो अभी छूट गई हैं कवर करेंगे?
देखिए उसमें आ, कुछ साइंटिफिक वर्जन्स हैं भगवत गीता के जो हम ज़रूर इंक्लूड करना चाहेंगे, क्योंकि देखिए भगवत गीता इस समय इस समय एक मटेरियलिस्टिक मटेरियल बन के रह गई है।
जी।
कई लोग कहते हैं कि अरे ये तो उसमें भग... आप आप इंस्टाग्राम सोशल मीडिया पे कितने रील्स देखिए, भगवान श्री कृष्ण ये कहते हैं, कई चीज़ें ऐसी जो भगवान श्री कृष्ण ने नहीं कही हैं और वो उसमें कोट करके लोग बोल रहे हैं।
नहीं है।
अरे क्यों कर रहे हो आप इस तरीके का काम? जो उन्होंने एग्जैक्टली कहा है आप उसको रिप्रेजेंट करो ना, आप वो चीज़ मत बताओ जो उन्होंने नहीं बोली है, राइट?
जी।
तो उससे तो आप किसी को भी मोटिवेट या डीमोटिवेट कर दोगे। तो गलत टर्न आउट मत दीजिए, इंटरप्रिटेशन हर चीज़ का वही होना चाहिए जो उसमें लिखा है।
बिल्कुल।
मगर जैसा श्री विष्णु ने बोला है कि समय के साथ जब युग बदलते हैं, युगांतर जब चेंज होता है, तो हर चीज़ की मीनिंग बदलती है। ऐसा नहीं कि भगवत गीता, कई लोगों को नहीं पता है, उनको लगता है कि भगवत गीता वही अर्जुन के साथ जो श्री कृष्ण का संवाद है वही भगवत गीता है। ऐसा नहीं है। भगवत गीता की शुरुआत, गीता सार जिसको बोलते हैं, गीता वाणी, वो गीता सबसे पहले भगवान श्री हरि ने सूर्य नारायण को दिया था वो ज्ञान, और वो ज्ञान सोचिए कितने युग पहले किया था, फिर वो चेंज होता गया होता गया, और फिर द्वापर युग में उसकी ज़रूरत पड़ी जब भगवान श्री हरि को लगा कि चेंज हो रहा है, मेरे कहे का मतलब लोग गलत निकाल रहे हैं, तो उन्होंने फिर से उसको अर्जुन के थ्रू माध्यम से, और आज भी वो एग्जिस्ट कर रही है।
गीता सार। हम्म। जी। हाँ, हाँ। <laughs> माध्यम से सुनाया। जी।
तो उस समय उनको पता था कि आने वाले समय में कलयुग आ रहा है, तो हमको कुछ लाइफ प्रिंसिपल्स लोगों को देने पड़ेंगे।
बिल्कुल।
आज फॉरेन की कंट्रियां उससे रूल निकाल निकाल के ये टैक्सोनॉमी तो वो थ्योरी तो ये थ्योरी बना के जो है हमारे सामने प्रेजेंट कर रही है, और हमको बड़ा अच्छा लग रहा है, हाँ ये होना चाहिए।
हम्म।
हमारे देश में सारी एक्टिविटी होती थी।
सही।
आज हम ब्लूम्स टैक्सोनॉमी एक चीज़, एक टर्म आता है, बहुत सारे एजुकेशनलिस्ट जो हमारे इस चैनल के थ्रू जुड़ते हैं उनको ये पता होगा कि ब्लूम्स टैक्सोनॉमी के थ्रू हमारी जो है स्टडी एनालिसिस, जो लर्निंग आउटकम से वो बनाए जाते हैं या पढ़ाने का तरीका बनाया जाता है ब्लूम्स टैक्सोनॉमी में।
जी।
लाखों साल जब मैंने अपने वेद पुराण और ये सारी चीज़, जब BharatiyaGyanParampara की कुछ चीज़ें श्लोक पढ़े तो हमने कहा यार ये तो हमारे यहाँ पहले से चल रहा है, फिर हम तो दूसरे साइंटिस्ट के, अब उस साइंटिस्ट ने हमारे देश की किताब पढ़ी, उसने उसको अच्छा इंटरप्रिटेट किया, उससे एक, एक सरल बुक निकाली, हम वो पढ़ सकते हैं। मगर वही चीज़ जब हमारे देश में होगी तो हमें लगेगा अरे ये तो ऐसा ही है। तो सोच आप देख रहे हो, हम इतना ज़्यादा उधर की तरफ अट्रैक्ट हैं कि हमको अपनी चीज़ें ख़राब लगने लगी हैं, है ना।
सही।
ये यही सारी चीज़ें हैं। आप
इंडिया में सब सारी चीज़ों का भंडार पड़ा हुआ है सर, सारी चीज़ों का, जितने भी दूसरे देश हैं तो कहीं ना कहीं अगर ग्रो कर रहे हैं तो इंडिया की ही ऊपर नज़र रहती है कि यार यहाँ से अपना बेड़ा पार हो सकता है, यहाँ से नैया हमारी पार हो सकती है, यहीं से सारी चीज़ें निकाली जाए।
जी। कुछ हाँ हाँ।
और यहाँ से चीज़ों को उठा के पूरे विश्व भर में उसकी मार्केटिंग होती है और सब कुछ कराया जाता है और नाम फिर दूसरा देश क्रेडिट ले जाता है कि हमने निकाला है।
बहुत सारी चीज़ें।
तो ये बात तो आपने बहुत अच्छी और सर आपको बहुत बहुत बधाई इस बुक की। और हम अपने दर्शकों से कहना चाहेंगे कि एक बार इस बुक को सर्च करिए, IndianKnowledgeSystem, और जितना ज़्यादा हो सकता है तो आप इस बुक को पढ़िए और इस बुक के बारे में आप अपने कमेंट भी दीजिए।
Thank you sir.
और साथ ही साथ मैं आपको कहना चाहूँगा, हाँ, अपने टीचर को भी शेयर करिए और भारत के ज्ञान के बारे में, भारत के इतिहास के बारे में, आप अपने आसपास के क्षेत्र के बारे में 200 साल, 300 साल, 400 साल पहले क्या हुआ था, ये जानने की कोशिश करिए।
अपने टीचर से भी शेयर करिए।
सर ने जैसा कि बताया कि हर एक चीज़ हमारे भारत में बहुत प्राचीन काल से, ये जितने भी ओलंपिक में गेम हो रहे हैं, इसके अलावा भी अगर हम जो बात करते हैं वो हमारे सब भारत की ही देन है। और कहीं ना कहीं knowledge system, IndianKnowledgeSystem title ही है, तो जितना ज़्यादा आप अपना ज्ञान बढ़ाएंगे उतना ही ज़्यादा आप अपने आप को जानने की भी कोशिश करेंगे, इस सृष्टि को जानने की कोशिश करेंगे, इस ब्रह्मांड को जानने की कोशिश करेंगे और निश्चित रूप से उस ज्ञान को आगे भी बढ़ाते जाएं। तो सर बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे दर्शकों को इस बुक के बारे में बताया और हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि इसका सेकंड संस्करण, सेकंड एडिशन बहुत जल्द आप लाएं ताकि हम दूसरी भी बुक आसानी से पढ़ सकें।
Thank you, thank you. ज़रूर। <laughs>
इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।
जय हिंद।